बहुत ही इजी और लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी नारियल और गुड़ की, गुड़ के लड्डू आप इस दिवाली पे बनाइएगा। ये बहुत ही सिंपल है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। हाय गाइस, मैं हूँ पूनम और पूनम डायरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो मैंने ये एक नारियल लिया है और ये कुछ गुड़ लिया है। तो मैं इस, इन दोनों ही चीज़ों से हम इसको बनाएंगे मिठाई को। तो ये मैंने पैन रख दिया है गैस के ऊपर और इस पर वन टेबल स्पून मैंने डाला है घी। और जो नारियल है उसको हमने ग्राइंड कर लिया था। तो ये मैं दो बाउल नारियल है, तो इसमें हम एक बाउल गुड़ डालेंगे। और अगर आपको थोड़ा हल्का मीठा लेते हैं तो थोड़ा सा आप कम कर सकते हैं, थोड़ा सा। तो एक बाउल आपको पूरा फुल करके लेना है गुड़ का। इसको बारीक तोड़ लीजिएगा और इसमें फिर इस तरह से मिक्स करके और इसको हम ढक देंगे ताकि इसकी भाप में जो स्टीम में ये गुड़ है मेल्ट हो जाए। और इसको फिर चलाते रहना है। और देखिए, अगर कोई शुरू में इसको मतलब बना रहा है, कुकिंग कर रहा है और कोई स्वीट बना रहा है, तो आप मेरी एक बात को ध्यान रखिएगा कि आप क्या कीजिएगा, पहले आप डालिएगा इसमें घी और फिर उसके अंदर आप गुड़ डाल दीजिएगा और थोड़ा सा उसके अंदर पानी, तीन चार चम्मच पानी डाल दीजिएगा और उसको मेल्ट करके फिर इसके अंदर नारियल डालिएगा और फिर उसको मिक्स करके पाँच मिनट के लिए हल्की सिम गैस पे भून लीजिएगा और फिर उसके बाद लड्डू बांधिएगा इसके। और जो आप कुकिंग काफ़ी दिन से कर रहे हैं तो आप इस तरह से भी इस लड्डू को बना सकते हैं। तो इसे हमें ढककर ऐसे ही स्टीम में मेल्ट करके गुड़ को और बार-बार इस तरीके से चलाना है ताकि हमारा गुड़ नारियल के अंदर मिक्स हो जाए और नारियल भी हमारा अच्छे से फ्राई हो जाए। तो देखिए, और गैस बिल्कुल सिम रखनी है। और अगर आपको लगे कि गैस थोड़ी मतलब नीचे नारियल जल ना जाए, इसके लिए आप गैस को दो मिनट के लिए बंद भी कर सकते हैं। तो इस बात को आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। लेकिन सबसे सिंपल तरीका जो है वो यही है कि आप पहले घी डालिएगा इसमें एक चम्मच, और देखिए इसमें मैंने फ्लेवर के लिए वो डाला है इलायची पाउडर। तो आप देखिए हमारा रेडी हो गया है बिल्कुल। तो फिर गुड़ डाल के और उसमें थोड़ा पानी डाल के मेल्ट करके फिर नारियल डालिएगा। आप इस तरीके से बनाइएगा तो आपके लिए ज़्यादा सिंपल रहेगी। और जो कुकिंग रेगुलर कर रहे हैं तो वो इस तरह से भी बना सकते हैं बड़े आराम से। थोड़ा सा पानी का छींटा भी लगा सकते हैं आप इसमें, तो थोड़े लड्डू सॉफ्ट रहेंगे हमारे। तो देखिए ये सभी इसके अंदर मिक्स हो गई है, जैगरी को सारी मेल्ट हो गई है।
और अब हम इसको एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे और इसको थोड़ा ठंडा करेंगे। हल्का, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा ठंडा करके ताकि हम इसमें हाथ लगा सकें। इस तरह से लड्डू हमें इसके रेडी करने हैं। देखिए, तो आप इसमें पानी का छींटा भी एक ज़रूर लगाइएगा ताकि थोड़े लड्डू सॉफ्ट हों। तो देखिए, मैंने हाथ पे घी लगाया है और थोड़ा मैं इसको लूँगी और इसको इस तरह से हम इसके लड्डू बना देंगे। तो ये बहुत ही सिंपल लड्डू हैं नारियल के। आप गुड़ के साथ बहुत पौष्टिक भी हैं, तो इसको आप बनाकर खा सकते हैं इस दिवाली पे। और कोई आपके घर आए तो आप उसे भी ज़रूर खिलाइएगा, ये उनको भी बहुत अच्छे लगेंगे। तो ये सिंपल सी मिठाई है दिवाली पर, आप इसे ज़रूर बनाइएगा। और ये पंद्रह मिनट में बनकर रेडी हो जाती है, ज़्यादा समय इसको नहीं लगता है। देखिए, ये हमारे सभी लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं और कितने अच्छे लग रहे हैं। जितने अच्छे लग रहे हैं उतने खाने में भी बहुत टेस्टी हैं ये। तो मैं इसको सर्व करूँगी। झटपट वाली मिठाई है ये, बनकर जो तैयार हो जाएगी। और देखिए, घर की हर चीज़ पौष्टिक होती है, तो आप कोशिश कीजिएगा कि घर में ही बनाएं आप स्वीट को। तो इसे मैं ऐसे सर्व कर दूँगी। और ये बहुत ही पौष्टिक हैं और टेस्टी भी हैं, तो आप इस दिवाली इन्हें ज़रूर बना के खाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएंगे। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Happy Diwali. Thanks for watching.